हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं मूंगफली का बिल्कुल नया नाश्ता। ऐसा नाश्ता गारंटी आपने पहले कभी नहीं खाया होगा और ये बहुत ही ज्यादा प्रोटीन से भरपूर है क्योंकि हम बना रहे हैं इसे मूंगफली से। तो जरूर ट्राई कीजिएगा नाश्ते को। नाश्ता पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिले सबसे पहले। और इसे बनाना जितना आसान है खाने में उतना ही ज्यादा टेस्टी है। और दूसरी खासियत ये है कि इसे हम बहुत ही कम ऑयल में बनाएंगे। तो बिना टाइम को बर्बाद किए हम बताते हैं कि हमने क्या लिया। तो मैंने लिया है मूंगफली जो मेरी 150 ग्राम है और ये हमने कच्ची मूंगफली ली है। और कच्ची मूंगफली की जगह पे आप रोस्टेड मूंगफली ले लेंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा, लेकिन कच्ची मूंगफली अधिकतर घरों में होती है, इसीलिए हमने कच्ची वाली मूंगफली ली है। अब चलते हैं गैस की तरफ बिना टाइम को बर्बाद किए हुए। तो फ्रेंड आ गए हैं गैस की तरफ और हमने एक कढ़ाई को रख दिया है। कढ़ाई में हम कुछ भी नहीं डालेंगे, ना ऑयल डालेंगे ना घी डालेंगे और मूंगफली को डाल देंगे अपनी। तो सारी की सारी मूंगफली हम इसके अंदर डाल देते हैं इस तरह से। और ये मेरी 150 ग्राम मूंगफली है। और अब इसको हम अच्छे से रोस्ट करेंगे लमसम घड़ी देखकर 2 मिनट। गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम होना चाहिए और धीमे धीमे आंच पर हमें इसे रोस्ट करना है। तो फ्रेंड धीमे धीमे आंच पर हमने मूंगफली को भूनना शुरू कर दिया है और 1 मिनट हो चुके हैं। हमें मूंगफली पर बिल्कुल भी रंग नहीं लाना है, हमें मूंगफली को हल्का सा बस रोस्ट करना है ताकि ये थोड़ी सी crispy हो जाए और जब हम इसको ग्राइंड करें तो ये अच्छे से ग्राइंड हो जाए। तो इस तरह से हमें इसे रोस्ट करना है घड़ी देखकर 2 मिनट। और 2 मिनट बाद हमें मूंगफली को फटाफट निकाल लेना है। तो 2 मिनट हो चुके हैं, देखिए कलर हमारी मूंगफली पे हल्का सा चेंज हो चुका है। और अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और फटाफट इसे हम इस बर्तन में निकाल लेते हैं। तो मैं निकाल कर आपको दिखाती हूँ। तो मैंने फटाफट मैंने इसे निकाल लिया। अब इसे हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे क्योंकि गरम गरम करेंगे तो मूंगफली अपना तेल छोड़ देगी और हमें मूंगफली को दरदरा चाहिए, तो इसीलिए हमें इसे थोड़ा सा ठंडा करना पड़ेगा। और जब ये रूम टेम्परेचर का हो जाएगा तब इसे हम ग्राइंड करेंगे। तो इसे वेट करते हैं। तो फ्रेंड देखिए हमारी मूंगफली हो गई ठंडी। अब हम इसे मिक्सर जार में डाल देंगे। तो इस तरह से मिक्सर जार में हमें डालना है और इस तरह से हमने डाल दिया है। और अब इसी के साथ हम इसमें डालेंगे करी लीव्स यानी कड़ी के पत्ते। और मैं ड्राई वाले इस्तेमाल करी, अगर आपके पास फ्रेश वाले हैं तो फ्रेश वाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये हम पूरा का पूरा डाल देंगे, लमसम इसमें 10-15 पत्ते हैं। और इस तरह से डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच जीरा भरकर बड़ा वाला, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। और इसी के साथ हम डालेंगे दो ग्रीन चिली। अगर आपकी तीखी है तो आप एक ही डालिएगा, तो मेरी कम तीखी है तो मैंने 2 डाल दिया है। और फ्रेंड अब मैं डाल रही हूँ काली मिर्च। तो इस तरह से मैंने देखिए 5 काली मिर्च के दाने लिए हैं, ये डाल दिया है। और इसी के साथ अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो नमक हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, तो इसलिए हम थोड़ा सा इसके अंदर नमक डाल देंगे क्योंकि आगे हम नमक का इस्तेमाल और करेंगे, तो इसलिए हमने अभी नमक ज़्यादा नहीं डाला है। और अब हमें इसे ढककर लगाकर बिल्कुल ड्राई पीस लेना है, बिल्कुल दरदरा, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है। तो मैं इसे दरदरा पीस के लेके आती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड मैंने इसे पीस लिया, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह से देखिए हमने बिल्कुल ही पानी इस्तेमाल नहीं किया था और इस तरह से दरदरा पीस लिया है। तो फ्रेंड बहुत लोग सोचेंगे कि मैंने मूंगफली के छिलके को नहीं निकाला है, तो छिलका आपके ऊपर है, आप निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं और नहीं निकालना चाहें तो ना निकालिए। तो मैंने नहीं निकाला है क्योंकि छिलके के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और छिलके खाने से कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को। तो इस तरह से देखिए मैंने बिल्कुल दरदरा पीस लिया, मैं आपको दिखा रही हूँ। और इस मिश्रण को हम एक बड़े से प्लेट में निकाल लेंगे, यानी बर्तन में। तो मैं इसे सारा का सारा इसमें ट्रांसफर कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा जो मिश्रण है कितना दरदरा है और ये लगा है मिक्सी में, इसे मैं निकाल लेती हूँ। अगर आप इसे ठंडा करके करेंगे तो इस तरह से दरदरा होगा। अगर आप इसको गर्मा गर्म पीस देंगे तो मूंगफली अपना तेल छोड़ देगी और ये दरदरा नहीं होगा, और आपका जब दरदरा नहीं होगा तो आपको मज़ा भी नहीं आएगा। तो ये देखिए हमने सारा का सारा इसके अंदर निकाल लिया है और अब इनको मैं कर देती हूँ साइड में। और अब एक इम्पोर्टेंट काम करना है, इसको कर देना है साइड में। और इधर हमने लिया है एक आलू, और अब हमें मोटे वाले कद्दूकस से आलू को ग्रेट करना है, वो भी पानी में। तो इस तरह से मोटे वाले ग्रेटर से हम ग्रेट करेंगे, जिसके हमें इस तरह से छेद हो मोटे मोटे से, और इससे हमें मोटे मोटे लच्छे प्राप्त होंगे। तो मैं इसे फटाफट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है और आलू के देखिए हमें कितने बढ़िया लच्छे मिल गए हैं। और अब इसे हम एक पानी और वॉश करेंगे क्योंकि इसका जो स्टार्च होगा उसे हमें निकालना है, नहीं तो आलू हमारे चिपचिपे हो जाएंगे जब हम पकाएंगे इसे। तो अब मैं इसे फटाफट एक पानी और वॉश करके फिर आपको छान कर दिखाती हूँ। तो फ्रेंड अब मुझे अच्छे से ये मिल चुका है। अब हम इसका पानी निचोड़ कर इस तरह से इसके अंदर ऐड कर देंगे आलू के लच्छे। अगर आप इसे बिना आलू के बनाना चाहें तो आप बिना आलू के भी बना सकते हैं। आप आलू को हटा दीजिएगा अगर आपके पास आलू अवेलेबल ना हो, लेकिन मैं कच्चा आलू अवेलेबल कर रही हूँ इसके अंदर, तो आपको ये आसानी होगी कि इसमें आलू को ना उबालने का झंझट है। आप कच्चे आलू से बनाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स कर लिया है हमने, ये देखिए। और इसमें जो आलू का फ्लेवर आता है मज़ा आ जाएगा। तो फ्रेंड मैंने आलू की मात्रा बताना भूल गई। मेरी जो आलू की मात्रा एक थी लेकिन वजन उसका 50 ग्राम था, तो 50 ग्राम का आलू मैंने ऐड किया। अगर आपका छोटा आलू है तो आप 2 इस्तेमाल कर लीजिएगा। और अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो फ्रेंड सबसे पहले हम इसमें डालेंगे Haldi, ताकि खूबसूरत सा कलर आए। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच Garam Masala और इसी के साथ 1 चम्मच से भरकर ज़्यादा यानी 1.5 चम्मच तक हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह पे ड्राई आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च जिससे खूबसूरत सा कलर आए, और कस्तूरी मेथी जो इस तरह से हम डाल देंगे। और अब इसमें हम डालेंगे प्याज कटी हुई। तो फ्रेंड अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ी साइज की प्याज। अगर आपकी छोटी है तो आप इसमें 2 डाल दीजिएगा। और ये प्याज 50 ग्राम है। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे 2 ग्रीन चिली कट करके और इनको अच्छे से मिला लेंगे। तो प्याज से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। आप चाहें तो और वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हमें मिला लेना है इस तरह से। तो ये देखिए मिल गया है और इस तरह से बनने लगा है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 2 मिनट का रेस्ट देंगे ताकि सारे मसाले और प्याज अच्छे से आपस में मिल जाए। तो फ्रेंड 2 मिनट हो गए हैं और अच्छे से हमारा सारा मिश्रण मिल गया है। अब इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच तक बेसन, और ये कच्चा बेसन है, भुना हुआ नहीं है। तो 2 चम्मच तक मैं बड़ा बेसन ऐड कर रही हूँ। अगर आपके चाय वाले चम्मच है यानी ये वाला, तो आपको 4 चम्मच ऐड करना है। और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बेसन डालने से एक बाइंडिंग आएगी। अगर आपके पास बेसन ना हो तो आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आपको सूजी को बारीक करके डालना है, यानी मोटी वाली सूजी हो उसका पाउडर बना के डाल लीजिएगा। तो इस तरह से मैंने ऐड कर लिया है। और अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, एक साथ पानी नहीं ऐड करना है। और इस तरह से हमने आधा पानी अभी ऐड कर दिया, यानी एक, और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर उसके बाद हम पानी ऐड करेंगे। तो इस तरह से हमने मिक्स कर लिया है। और आलू के लच्छे को तोड़ना नहीं है, हल्के हाथों से इस तरह से मिक्स करना है। और अब हम इसमें पानी और ऐड करेंगे। तो फ्रेंड 1 कप मैंने पानी ऐड किया था, अब हम आधा कप पानी और ऐड करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए कितना अच्छा मिश्रण हमारा रेडी हो चुका है। और इसे मिक्स करने के बाद हम इसे रेस्ट देंगे 2 मिनट का। तो फ्रेंड देखिए अच्छे से हमारा फूल चुका है बेसन भी, और जो हमने सब डाले थे मसाले अच्छे से मिल गए हैं। तो अब जब आप बनाने लगेगा तब आपको डालना है इसमें थोड़ा सा गुनगुना ऑयल, और हम सरसों का डाल रहे हैं। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन सरसों का डालने से मज़ा आ जाएगा। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे चलिए बनाते हैं। तो फ्रेंड इसे बनाने के लिए हमने लिए हैं 2 कटोरियाँ जो आपको आसानी से घर में मिल जाती हैं। आप कोई भी कटोरी में बना सकते हैं। और इधर हमने लिया थोड़ा सा ऑयल, तो ब्रश की सहायता से हम इसे ग्रीस करेंगे। और इस तरह से हमें इसके चारों तरफ सेंटर में सब जगह तेल अप्लाई करना है ताकि ये चिपके ना। तो तेल आपको अच्छे से अप्लाई करना है। तो इस तरह से हमने सारा अच्छे से तेल लगा लिया इसके अंदर। और इसमें भी हम लगा लेंगे। आप चाहें, अगर आपके पास कटोरी ना हो तो ग्लास नहीं बना सकते, लेकिन कटोरियाँ हर घर में अवेलेबल होती हैं और किसी भी कटोरी में आप बना सकते हैं। तो इस तरह से हमने दोनों में लगा लिया है तेल। और तेल आपको अच्छे से लगाना है चारों तरफ से। तो देखिए हमारा तेल लग चुका है। और इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा सा एक एक बूंद तेल इसके नीचे पे अच्छे से और अप्लाई करेंगे। और जो हमारा ये मिश्रण रेडी हो चुका है इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे और इसे हम किनारे कर देंगे।
और अब इसके अंदर हम फिल करेंगे। तो ख्याल ये रखना है ज़्यादा कटोरियों को भरना नहीं है, क्योंकि ये फूल कर डबल हो जाएगा, तो इसलिए हमें अब इसमें भी डाल देना है। तो इस तरह से हम डाल देंगे और इसे भी फिल कर लेंगे। तो फ्रेंड इस तरह से फिल करने के बाद आपको कटोरी को इस तरह से घुमा लेना है ताकि जो किनारे सेंटर छूटा है उस पर भी अच्छे से लग जाए। और इसके साथ ही हम यही करेंगे। और ये रेडी हो चुका है। अब चलिए गैस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ और हमने पानी रख दिया है एक बड़े से बर्तन में, यानी कढ़ाई में। और आप चाहें तो स्टीमर में भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत घर में स्टीमर होता नहीं, तो आप कैसे स्टीम कर सकते हैं इसे मैं बता रही हूँ। तो मैंने इसके अंदर स्टैंड रख दिया। अब इसके ऊपर हम ये रख देंगे ताकि हमारी जो कटोरी है वो गिरे ना। और इसके ऊपर हम ये कटोरी इस तरह से लगा देंगे और दूसरी कटोरी भी इस तरह से लगा देंगे। और अब इसे हम कवर करके पकने के लिए रख देंगे लमसम 10 मिनट तक। तो मैं इसे कवर कर देती हूँ। तो फ्रेंड इस तरह से हम इसे कवर कर देंगे और लमसम 10 मिनट तक छोड़ देंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और 10 मिनट बाद चेक करेंगे। तो फ्रेंड 15 मिनट हो चुके हैं और 15 मिनट तक हमने इसे रखा था स्टीम करने के लिए। अब मैं इसे हल्के से हटा लेती हूँ और इस तरह से देख सकते हैं आप, तो भाप हमारे कैमरे पर लगी जा रही है और ये देखिए कितना अच्छा इसका लुक आ चुका है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ और निकाल कर आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड मैंने इस तरह से निकाल लिया। अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसे हम ठंडा होने के लिए वेट करेंगे और ठंडा हो जाएगा तब हम इसे साइड साइड से चाकू से निकाल लेंगे, यानी नाइफ से इस तरह से करके निकाल लेंगे। तो इसे पहले ठंडा करना जरूरी है, अगर आप गरम गरम करेंगे तो ये टूट जाएगा। तो हम इसे ठंडा होने का वेट करते हैं। तो फ्रेंड अब हम इसे चाकू से इस तरह से करेंगे हल्का हल्का सा, ताकि ये किनारे छोड़ दे। और इसके साइड में भी हम इस तरह से करेंगे हल्का हल्का सा। और अब हम इसे निकालेंगे। तो निकालने का स्टाइल ये है कि हमें इसे इस तरह से करना है और इस तरह से करने के बाद हम उठा देंगे। तो इस तरह से ये निकल गया है। और दूसरा वाला भी हम इसी तरह से करेंगे, ऐसे रखेंगे। और अगर आपका नहीं निकल रहा तो आप इस पर थोड़ा सा ऐसे मार दीजिएगा। और इस तरह से ये दोनों निकल चुका है और दोनों हमारे रेडी हो चुके हैं। और अब इसमें हम लगाएंगे तड़का। तो फ्रेंड तड़का लगाने के लिए हमने थोड़ा सरसों का तेल लिया है और इसे हम गर्म कर लेंगे। और इसमें डालेंगे 2 लाल मिर्च इस तरह से खड़ी साबुत, और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे जीरा और कड़ी लीव्स और इसे अच्छे से तड़कने देंगे। और अब गैस को बंद कर देंगे। तो तड़का हमारा रेडी हो चुका है और इस तड़के को हम इसके अंदर लगाएंगे। तो इस तरह से हमने सारी चीज़ों को डाल लिया, अच्छे से तड़का लिया है। और अब चलिए इसके ऊपर तड़का लगा देते हैं। तो फ्रेंड इस तरह से हमारा तड़का अच्छे से रेडी हो चुका है और इसको हम इसके ऊपर इस तरह से डाल देंगे।
और इस तड़के के साथ ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि एक बार बनाओगे तो बार बार बनाकर इसको खाओगे। तो इस तरह से हम इसको ऊपर ये लगा दे रहे हैं। और तड़का हमारा हल्का सा गुनगुना है तब हमें डालना है, बिल्कुल जलता जलता नहीं डालना है। और इस तरह से ये रेडी है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इस तरह से बनाएंगे तो फैमिली वालों को बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। और इस तरह से मैं अपने बाकी बना लूँगी। तो ये मैंने आपके लिए तैयार किया है, तो आपको कैसा लगा तो ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन मिल सके। तो ये देखिए कितना ज़्यादा सुंदर बना है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप चाहें तो इसे बिना तड़के के भी बना सकते हैं, लेकिन तड़के में बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल किया है। 1 चम्मच तेल से हमने ये नाश्ता बना लिया है, तो बहुत ही डिलीशियस बना है। आप भी ट्राई कीजिएगा। नाश्ता पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ कितना खूबसूरत लग रहा है। तो बाय एंड टेक केयर। और आप हमें ट्विटर इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। तब तक अपना ख्याल रखिए, घर में रहिए, सेफ रहिए।